Hello friends, welcome to my channel Onestepforeducation. आज की वीडियो में हम करेंगे growth and development. Growth and development क्या होती है, इन्हें हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं या फिर इन दोनों के बीच के जो डिफरेंस है उन्हें हम कैसे समझ सकते हैं। और उसके बाद growth and development के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इधर जो ऊपर नहीं कवर हुए। उसके बाद हम करेंगे principle of growth and development, जिस principle of growth and development में से एक क्वेश्चन आपका पेपर वन में भी और Paper -2 की pedagogy में पूछा जाता है। मोस्ट ऑफ द टाइम ये टॉपिक आया है आपका CTET के एग्जाम में, principle of growth and development. हम इन्हें समझेंगे। यहाँ आपके सारे ही प्रिंसिपल कवर हो जाएंगे। सोलह प्रिंसिपल होते हैं growth and development के, तो इधर आप अगर पढ़ोगे तो सारे आपके जितने भी प्रिंसिपल है कवर हो जाएंगे। बस आपको ये लर्न नहीं करने, एक बार इन्हें सुनना है और सुनने के बाद आप जब इन्हें ऑप्शंस में देखोगे तो वो आपको रिमाइंड हो जाएगा कि मैंने ये वाला पढ़ा था। तो बस हम आज की वीडियो में ये करेंगे। और growth and development is most important topic for CTET. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है CTET का, पेपर वन का भी और Paper -2 का भी। इससे एक क्वेश्चन आता है। और ये मैंने ये कोई यहाँ आपको कुछ बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट कंटेंट है जिसको पढ़ के आप पेपर में आंसर कर सकते हो क्वेश्चन जो आएगा growth and development का। आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। First of all, growth and development. What is growth? Growth we mean physical changes. Growth से हम क्या समझते हैं? जो भी हमारी बॉडी में फिजिकल चेंजेस होते हैं, ऐसे चेंजेस जो हमें बाहर से दिख सकते हैं। Only physical aspect is cover, जिसमें फिजिकल एस्पेक्ट कवर होता है, जो भी हमारे बॉडी में फिजिकल चेंजेस होते हैं वो होती है ग्रोथ। अब फिजिकल चेंजेस से आप क्या समझते हैं? ऐसे चेंजेस जहां साइज में इंक्रीज होगा, साइज में डिक्रीज होगा, वेट इंक्रीज डिक्रीज होगा, increase in weight and size. Growth का रिजल्ट क्या होता है? कोई बढ़ रहा है, ग्रोथ का मतलब होता है बढ़ना, तो बढ़ता है कोई कब? जब उसका वेट बढ़ेगा, उसका साइज बढ़ेगा, उसका नंबर बढ़ेगा। तो ग्रोथ में होता है physical changes, physical aspect is covered. On the other hand development में क्या होता है? ओवरऑल डेवलपमेंट। डेवलपमेंट का मतलब होता है पूरी बॉडी की ही ओवरऑल डेवलपमेंट जो है, जैसे कि फिजिकल चेंजेस जो बच्चे में आ रहे हैं, सोशल, कॉग्निटिव, इमोशनली, मेंटली बच्चा कितना डेवलप हो रहा है, तो ये होगा डेवलपमेंट में। और अगर आप देख, ये आप देखिए फिजिकल चेंजेस भी डेवलपमेंट में आ रहे हैं, तो आप ये लाइन याद रखिएगा, growth is a part of development. Growth भी एक डेवलपमेंट का पार्ट है।
नेक्स्ट आप ये देखिए, ग्रोथ क्या होती है, क्वांटिटेटिव होती है। ग्रोथ को हम मेज़र कर सकते हैं कि बच्चे का साइज़ कितना बड़ा है, हाइट कितनी बड़ी है, वेट कितना बड़ा है, तो हम उन्हें मेज़र कर सकते हैं। तो इसलिए ग्रोथ क्या होती है, क्वांटिटेटिव होती है। और दूसरी तरफ डेवलपमेंट क्या होती है, क्वालिटेटिव होती है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, ये दो टर्म्स क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। ग्रोथ क्या होती है, क्वांटिटेटिव होती है, और डेवलपमेंट क्या होती है, क्वालिटेटिव होती है। उसके बाद नॉट कॉन्टिन्यूअस ग्रोथ कैसी होती है, एक पॉइंट पे आके ग्रोथ रुक जाती है। आप देखते हो कि कोई ऐसा तो होता नहीं है कि कोई इंसान सिर्फ बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, ग्रोथ एक टाइम पर आके स्टॉप हो जाती है, उसके बाद उसकी ग्रोथ होना बंद हो जाती है। बट जो डेवलपमेंट होती है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, थ्रू आउट द लाइफ इंसान में डेवलपमेंट होती रहती है। कभी उसमें कुछ सोशली डेवलप होता है कहीं से देखकर या हमारे एनवायरनमेंट के थ्रू जो मेंटली डेवलपमेंट आती रहती है टाइम टू टाइम, या पूरी लाइफ ही इंसान समझ सकता है, लर्निंग कर सकता है, तो वो भी तो एक काइंड की डेवलपमेंट है। तो डेवलपमेंट एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है जो कभी स्टॉप नहीं होता। तो एक तो यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ग्रोथ कॉन्टिन्यूस नहीं होती, डेवलपमेंट कॉन्टिन्यूस होती है। और ग्रोथ क्या होती है, क्वांटिटेटिव होती है, और डेवलपमेंट क्वालिटेटिव होती है। उसके बाद consider to be narrow, growth को कैसे कंसीडर, अच्छा उसके ऊपर एक पॉइंट है स्ट्रक्चरल। ग्रोथ को हम कैसे डिफाइन, मतलब कैसे समझ सकते हैं कि वो स्ट्रक्चरल होती है। उसमें क्या होता है, हमारे स्ट्रक्चर में चेंजेस आते हैं। और डेवलपमेंट में क्या होता है, डेवलपमेंट दोनों होती है, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल। स्ट्रक्चरल में तो चेंजेस आते ही हैं हमारे, बट उसके अलावा फंक्शनल में भी चेंज आते हैं, हमारे फंक्शंस भी चेंज होते हैं। अगर देखो किसी के अंदर मेंटल डेवलपमेंट हो रही है तो वो उस, उसके सोचने की प्रोसेसिंग भी तो चेंज होगी, वो उसके फंक्शनल में भी चेंजेस आ जाएगा। और देखिए ग्रोथ कैसी होती है, ग्रोथ नैरो होती है, मतलब ग्रोथ एक लिमिटेड है, नैरो, और development is considered to be broader. Development कैसी होती है, ब्रॉडर होती है, मतलब बहुत ज़्यादा, एक तो ये कॉन्टिन्यूस है, पूरी लाइफ चलती रहती है, तो हम दो टर्म यूज़ करते हैं, नैरो और ब्रॉडर। तो ग्रोथ के लिए नैरो यूज़ होता है और डेवलपमेंट के लिए ब्रॉडर। उसके बाद यहाँ पे देखिए growth and development are inter related, they go simultaneously. Growth and development आपस में जुड़े हुए हैं। पहली बात तो हमने ये देखी, growth is a part of development, आप ये लाइन लिख लीजिएगा। और दूसरा, growth and development are inter related, they go simultaneously. Simultaneously का मतलब होता है side by side, go side by side. जैसे जैसे आपकी बॉडी में ग्रोथ होती रहेगी, कहीं आपको स्टार्टिंग में फील नहीं होगा, बट वो डेवलपमेंट भी साथ के साथ आपकी चलती रहेगी। तो ये दोनों ऐसे प्रोसेस है जो एक साथ चलते जाते हैं, but at some time growth will stop, but development will not stop. Development तो चलती ही जाएगी थ्रू आउट लाइफ, और ग्रोथ क्या होगा, at certain time growth will stop.
उसके बाद आप ये ये वाला पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, development is qualitative and quantitative both. जैसे कि ग्रोथ होती है, ग्रोथ क्या है, सिर्फ क्वांटिटेटिव है, ग्रोथ को हम मेजर कर सकते हैं, बट जो डेवलपमेंट है वो क्वालिटेटिव तो है ही, बट वो क्वांटिटेटिव भी है एट सम टाइम, कि हम बच्चे की डेवलपमेंट को मेजर कर सकते हैं कि उसका mental level, IQ level check करके कि उसकी मेंटल डेवलपमेंट कितनी हुई है, या उसको कुछ टास्क देकर कि उसकी सोशल डेवलपमेंट कितनी है, कुछ क्वेश्चन अराइज करके, तो हम उसे भी मेज़र कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आ चुका है, जैसे आता है सेलेक्ट वन, इनमें से एक गलत उत्तर पर निशान लगाइए, तो उसमें आपको बहुत सारे पॉइंट्स दे देते हैं। तो इस तरीके से development is qualitative and quantitative. तो यहाँ पे बच्चे सोचते हैं कि डेवलपमेंट तो सिर्फ क्वालिटेटिव ही है, क्वांटिटेटिव तो वो है ही नहीं, तो वो इसे गलत कर देते हैं, जबकि एक राइट पॉइंट है, इसलिए मैंने यहाँ डाल दिया है develop, development is qualitative and quantitative both. Development दोनों ही होती है, क्वालिटेटिव भी और क्वांटिटेटिव भी। और ये एक पॉइंट है, women have faster growth rate than man. जो वुमेन का ग्रोथ रेट होता है वो ज़्यादा होता है मैन से, आदमियों से ज़्यादा औरतों का ग्रोथ रेट होता है। उसके बाद देखिए बस ये, बाकी तो हमें पता ही होता है कि ग्रोथ का मतलब होता है increase in weight and size, और या फिर growth has general pattern and it is not different in different persons. ये तो बहुत ही ईजी से पॉइंट है, ये सबको पता होते हैं या हमें बहुत सारी वीडियोस से मिल जाते हैं या बुक से मिल जाते हैं जो हम पढ़ते हैं। बट ये जो है ये इम्पॉर्टेंट है, जो हमें हर बुक पढ़कर नहीं पता चलता, या फिर हमें पूरी थ्योरी पढ़नी पड़ती है दो चार पेजेस की जो लिखा हुआ होता है बुक में, फिर उनका कंक्लूजन होता है। तो मैंने डायरेक्ट ही ये, यही पॉइंट्स लिखे हैं जो क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं और जो इंपॉर्टेंट भी है। उसके बाद है principle of growth and development. Principle of growth and development से एक क्वेश्चन आता ही है पेपर वन में भी और Paper -2 में भी। तो यहाँ पर मैंने सारे ही कवर किए हैं, सोलह प्रिंसिपल होते हैं growth and development के। तो आइए बस एक बार इन्हें पढ़ लेते हैं, इनको ज़्यादा डिटेल में नहीं पूछा जाता, बस आपको तीन, आपके चार ऑप्शन होते हैं, उसमें से तीन आपको करेक्ट प्रिंसिपल दे देंगे जो इन सोलह में उससे होते हैं, और एक आपको कहीं से और से दे देंगे। तो बस आपसे ये पूछा जाता है इनमें से कौन सा growth and development का प्रिंसिपल नहीं है। तो जिसको ये सोलह के सोलह प्रिंसिपल पता होंगे वो ही निशान लगा सकता है कि कौन सा नहीं है। तो बस हमें एक बार ये पढ़ने होते हैं, इतना इसमें और डेप्थ में नहीं पूछा जाता। प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी कि जो ग्रोथ है डेवलपमेंट है वो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, वो थ्रू आउट द लाइफ चलती रहती है, तो उसे कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी। सेकेंड है प्रिंसिपल ऑफ यूनिफॉर्म पैटर्न कि जो बच्चे की प्रोसेस है डेवलपमेंट का वो इंडिविजुअल डिफर-, इंडिविजुअल डिफरेंस में और वो कैसा होता है, यूनिफॉर्म होता है, एक सेम पेस पर चलता जाता है। उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल, इंडिविजुअल में भी हमारे डिफरेंस आते हैं कि डेवलपमेंट प्रोसेस कैसा है, उसकी डिफरेंट स्टेजेस है और हर स्टेजेस में अलग अलग करेक्टरिस्टिक आते हैं, तो उसे कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल। थर्ड हो गया। और उसके बाद फोर्थ है principle of joint product of heredity environment. जो ये प्रिंसिपल है, डेवलपमेंट हो रही है, जो भी बच्चे के अंदर ग्रोथ हो रही है, किसका प्रोडक्ट है, ये इन दोनों से मिलाकर होती है, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। हेरिडिटी का मतलब होता है कि जो भी हमें हमारे पेरेंट्स से मिलता है, कि जैसे आप देखो जिनके माता पिता की हाइट कम होती है उनके बच्चों की हाइट भी जनरली कम ही होती है। तो जो भी हमारी ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो डिपेंड करती है कि हमें अपनी हेरिडिटरी में अपने पेरेंट्स से क्या मिल रहा है और कैसे एनवायरनमेंट में हम रह रहे हैं। एनवायरनमेंट का एग्जाम्पल आप ऐसे समझ सकते हैं कि हम अमेरिका में जाते हैं, वहाँ हम जितने भी लोगों को देखते हैं वो सभी उनका कितना फेयर कलर होता है, तो वो उनके एनवायरनमेंट की वजह से होता है। Principle of the total development, principle of the total development में होता है जो भी डेवलपमेंट होती है ह्यूमन बॉडी में वो पूरी अकर्स एज अ होल, मतलब वो पूरी होती है उसके, बट उसके भी बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं, जैसे ह्यूमन पर्सनालिटीज साइमल्टेनियसली होती है, उसके बाद फिर उसकी सोशल है, मेंटल है, फिजिकल है, इमोशनल डेवलपमेंट सब होती जाती है। तो ये क्या होती है, एक टोटल डेवलपमेंट है इंसान की। Next, principle of maturation and learning. जो भी डेवलपमेंट होती है इंसान की, चाहे वो छोटे लेवल पे भी बच्चा हो, तो उसे उस चीज़ को करने के लिए एक मैच्योर मैच्योरिटी क्या करती है, एक इंपॉर्टेंट प्ले, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि जब तक बच्चा उस चीज़ के लिए मैच्योर ही नहीं होगा, अगर एक छोटे बच्चे भी अगर वो खेलना चाहते हैं, वो चलना चाहते हैं, तो वो पहले अपने वो चलने के लिए भी उनकी एक मैच्योरेशन की एज होती है कि हाँ इस एज से इस एज तक ही बच्चा चलना सीख पाता है, तो उसके लिए भी एक मैच्योर मैच्योरेशन चाहिए और मैच्योरेशन के बाद ही वो कुछ लर्न कर सकता है। तो principle of maturation and learning. Principle of developmental direction. अब प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंटल डायरेक्शन ये एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, इससे क्वेश्चन आता है। इसमें दो पॉइंट है आपके, सिफेलोकॉर्डल सीक्वेंस और पेरोक्सिडिस्टल सीक्वेंस। अब इसमें यह है कि बच्चे की जो डेवलपमेंटल डायरेक्शन होती है वो किस डायरेक्शन में होती है, तो आइए इसे देखते हैं। मैंने यहाँ लिखा है प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंटल डायरेक्शन, उसमें ये देखिए सिफेलोकॉर्डल। सिफेलोकॉर्डल का मतलब होता है, ये टर्म आपके लिए न्यू होगी, सिफेलोकॉर्डल सीक्वेंस। यहाँ पे सीक्वेंस नहीं लिखा, आप लिख सकते हो सीक्वेंस। सिफेलोकॉर्डल सीक्वेंस का मतलब होता है development of a body is from head to toe. जो बच्चे की डेवलपमेंट होती है, जो बच्चे बॉडी के अंदर डेवलपमेंट होता है बच्चा, वो कैसे होता है, फ्रॉम हेड टू टो। सबसे पहले वो हेड से डेवलप होना स्टार्ट करेगा, उसके बाद वो मतलब ऊपर से नीचे डेवलपमेंट होता है बच्चे की। तो ये एक न्यू है सिफेलोकॉर्डल सीक्वेंस, शायद आपने पढ़ा भी होगा। उसके बाद इसका ही दूसरा पॉइंट है प्रॉक्सिम, प्रॉक्सिडिस्टल सीक्वेंस। आप इसके यहाँ पे भी सीक्वेंस ऐड कर लेना।
प्रॉक्सिडिस्टल सीक्वेंस, इसमें क्या होता है, development of body from inner to outer. जो बच्चे की डेवलपमेंट होती है बॉडी में वो कैसी होती है, इनर टू आउटर। मैंने यहाँ एक एग्जांपल भी लिखा है, like shoulder, elbow, wrist, hand. सबसे पहले बच्चे की कहाँ, मतलब अगर इनर टू आउटर तो हमारे इनर क्या है, शोल्डर है, हमारे ज़्यादा पास कौन है, शोल्डर है, उसके बाद एल्बो कोहनी, फिर रिस्ट कलाई, उसके बाद हैंड जो हमारा हाथ होता है। तो इस सीक्वेंस में बच्चे की डेवलपमेंट होती है। तो ये है एक डेवलपमेंटल डायरेक्शन। इसके दो पॉइंट है, सेफेलोकॉडल एंड प्रॉक्सिडिस्टल सीक्वेंस। तो I hope आपको समझ आया होगा। उसके बाद है principle of variation in the rate of growth and development. अब आप ये समझिए, वेरिएशन, वेरिएशन का मतलब होता है चेंजेस। जितने भी लोग हैं उन सब में वेरिएशन होते हैं, किसी की ग्रोथ जल्दी होती है, किसी की लेट होती है, तो सबकी जो rate of growth and development होती है ना वो डिफरेंट होती है। सबकी अपनी ही, मतलब ये नहीं है कि हर इंसान पाँच साल की उम्र में भागना मत, कि एक इंसान है जो पाँच साल की उम्र में बहुत इंटेलिजेंट है तो दूसरा भी एक बच्चा है, सॉरी एक बच्चा है जो पाँच साल की उम्र में बहुत इंटेलिजेंट है तो दूसरा बच्चा भी उतना ही इंटेलिजेंट होगा, उसकी भी उतनी ही ब्रेन की डेवलपमेंट हुई होगी। ऐसा नहीं होता, सबकी ही रेट ऑफ डेवलपमेंट और growth, rate of growth and development different होती है। उसके बाद है प्रिंसिपल ऑफ प्रिडिक्टेबिलिटी। प्रिडिक्टेबिलिटी में आता है कि हम प्रूफ कर सकते हैं। प्रिडिक्टेबिलिटी का मतलब वो क्या होता है कि हम किसी चीज़ को प्रिडिक्ट करना, तो हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि किसी बच्चे की डेवलपमेंट कितनी हुई है या नहीं है। अब हम कैसे प्रिडिक्ट करेंगे? थ्रू उसकी intelligence, child intelligence, personality, interest, कैपे-, capabilities और कैपेसिटीज़, इन सबसे हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि उस बच्चे की डेवलपमेंट कितनी हुई है। Next, principle of development from general to specific. जो भी बच्चों में डेवलपमेंट होती है वो कैसे होती है, जनरल टू स्पेसिफिक। सबसे पहले डेवलपमेंट किसकी होती है, जनरल चीज़ों की होती है। जनरल चीज़, अब आप ये समझिए, सबसे पहले हमें नहीं पता होता उसका इंटरेस्ट किसमें है या उसका, उसका फ्लो किस वे में जा रहा है या वो किस फील्ड में जाना चाहता है। सबसे पहले बच्चों को कुछ नहीं पता होता, उनको ये रहता है हाँ हमें ये भी करना है, हमें वो भी करना है, हमें ये भी जानना है, उन्हें सब करना होता है। बट एट दी एंड हमें पता चलता है कि वो स्पेसिफिकली चाहते क्या है। तो ये हम कह सकते हैं development from general to specific. पहले जनरल की डेवलपमेंट होती है, उसके बाद करते करते फिर एक पर्टिकुलर फील्ड में इंटरेस्ट आता है तो वो उसे हम स्पेसिफिक कह सकते हैं। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का मतलब होता है ओवरऑल टोटल मिला के जितना भी होगा। तो इसमें हम जानते हैं चाइल्ड फर्स्ट लर्न्स टू, सबसे पहले बच्चा क्या करता है, उसके जो चाइल्ड लर्न करता है उसके होल ऑर्गन होते हैं, उसके बाद स्पेसिफिक पार्ट होता है। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन में ये इसका एग्जाम्पल हम ये देख सकते हैं। सबसे पहले बच्चा क्या करता है, अपने एंटायर हैंड को मूव करता है, उसके बाद वो क्या करता है, अपने ग्रेजुअली मूव करता है अपने हैंड को, फिर उसके बाद वो अपनी फिंगर को मूव करना स्टार्ट करता है, फिर उसके बाद इंटीग्रेट क्या होता है, मिला के करना, दोनों को मिला के मूव करता है, हाथ को भी और फिंगर को भी। मतलब इस तरीके से बच्चे की डेवलपमेंट होती है इंटीग्रेशन से। डायरेक्ट ये नहीं होता कि बच्चा पूरा हिलना स्टार्ट हो जाता है, पहले वो अपना थोड़ा सा हाथ हिलाने स्टार्ट करता है, फिर उसके बाद फिंगर और हाथ दोनों मिला के होता है। तो इस तरीके से हम प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन को समझते हैं। Principle of cumulation and recapitulation, उसमें एक्सपीरियंस करता है बच्चा, इम्पोर्टेंस समझता है अपने डेवलपमेंट की, प्रोसेस कैसा होता है उसका, experience has a great importance in the process of development की बच्चा जो भी पहले एक्सपीरियंस करता है उसके बाद वो उसका फीडबैक देखता है, वो सोचता है कि हाँ मुझे ये चीज़ें करके मज़ा आया, तो वो दोबारा उन्हें रिकैपिटुलेट, रिकैपिचुलेट करता है। रिकैपिचुलेट का मतलब होता है जो भी हम अपने एक्सपीरियंसेस के थ्रू करते हैं। Next, principle to think from concrete to abstract. सबसे पहले बच्चा क्या, इसमें ये आप इस तरीके से समझ सकते हो बच्चा क्या करता है, child tries to understand cause and effect. बच्चा उसके कॉज, जो भी चीज़ वो करता है उसके कॉज और इफेक्ट को समझने की कोशिश करता है पहले, और उसके बाद वो समझता है उसे सिंपल लेवल टू लेके कॉम्प्लेक्स, कि पहले वो सिंपल चीज़ों को अंडरस्टूड करेगा, उसके बाद फिर जब वो उसे वो समझने लग जाएगी तो वो कॉम्प्लेक्स चीज़ों की तरफ बढ़ेगा। तो इसको बोलेंगे think from concrete to abstract. Next, principle of outer control to inner control. तो प्रि-, इसमें क्या होता है, पहले बेबी को कौन कंट्रोल करता है, उसको कंट्रोल करते हैं आउटर लोग, उसके मम्मी पापा। उसे जब कुछ नहीं पता होता तो वही उसे कंट्रोल करते, तो उसे कहेंगे आउटर कंट्रोल। फिर उसके बाद वो जैसे जैसे ग्रो अप करेगा, वो समझने लग जाएगा, तो वो फिर खुद को कंट्रोल करेगा, तो उसे कहेंगे inner control. Principle of correlation and then last is rate of growth of development in male and female. Principle of correlation में होगा कि आप कैसे चीज़ों को कोरिलेट करते हो चाइल्ड की ग्रोथ और डेवलपमेंट को, तो ये कैसी है, साइमल्टेनियसली तो है ही, और उसके बाद एक ये बात, वैसे हमें इसे ज़्यादा डेप्थ में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इतना ही याद कर लो, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। Principle of correlation, rate of growth and development in male and female. Male and female में होगा जो फीमेल की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो फास्टर होती है देन मेल से। ग्रोथ जो होती है फीमेल में वो ज़्यादा तेज़ी से होती है एज़ कंपेयर टू मेल। उसके बाद यहाँ पे ये हम पढ़ चुके थे सेफेलोकॉडल एंड प्रॉक्सीडिस्टल सीक्वेंस। अब आप यहाँ पढ़िए, Inter individual difference, inter individual, inter word वहाँ यूज़ होता है जब हम अपने आप को किसी और से कंपेयर करते हैं। इंटर इंडिविजुअल डिफरेंस, अगर हम दो लोगों को कंपेयर करेंगे, उनके डिफरेंसेस को कंपेयर करेंगे तो उसमें क्या होगा, every child has different rate of development. Her child का अपना अलग रेट ऑफ डेवलपमेंट होता है, हर चाइल्ड में अलग-अलग एज में डेवलपमेंट होती है। Next, intra individual difference. Intra word हम वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ हमारा कंपैरिजन हमसे ही होता है। इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंस, अगर आप एक बच्चे को देखेंगे, in a single child rate of development is different. अगर आप एक ही बच्चे को कंसीडर करेंगे सिंगल चाइल्ड में भी उसका रेट ऑफ डेवलपमेंट डिफरेंट होगा। जैसे कि कोई बच्चा होता है वो इमोशनली ज़्यादा डेवलप्ड होता है या उसके इमोशंस वो ज़्यादा इमोशनल होता है, और अगर दूसरे बच्चों को करेंगे तो वो बिल्कुल भी इमोशनल नहीं है। तो ये तो हो गया इंटर का एग्जाम्पल। अब आप इंट्रा का एग्जाम्पल ये समझ सकते हैं in a single child rate कि एक ही बच्चे में एक बच्चा ज़्यादा इमोशनल तो है बट वो सोशली डेवलप्ड नहीं है, उतना उतना मेंटली डेवलप नहीं है। तो ये भी डिपेंड करता है कि कोई बच्चा ज़्यादा इमोशनल डेवलपमेंट हो जाता है, कोई ज़्यादा मतलब वही ज़्यादा फिर सोशली कम हो रहा है, उसके अंदर इमोशनल ज़्यादा है, इमोशंस ज़्यादा है बट वो सोशली डेवलप्ड कम है। तो इस तरीके से ये भी डिफरेंट होते हैं, इस तरीके की डेवलपमेंट भी बच्चे में डिफरेंट होती है। अब आप ये देखिए, ये एक इंपॉर्टेंट है स्पाइरल डेवलपमेंट, ये भी प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट का ही पार्ट है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का। स्पाइरल डेवलपमेंट में क्या होती है, आप इसको इस, इस तरीके से समझिए। ये है जैसे स्पाइरल होती है हमारी कॉइल, ये है स्पाइरल। तो इसमें बच्चा क्या करता है, सबसे पहले बच्चा पढ़ रहा है, फिर उसको रीड कर रहा है, फिर उसको देख रहा है, फिर बैक वो वापस आएगा और उसको रिवाइज करेगा। तो देखिए पहले हम पढ़े, फिर उसके बाद हम इसी, इसी पाथ पर वापस आ रहे हैं जहाँ से हम यहाँ गए थे, फिर हम वापस आएंगे, फिर आगे जाएंगे। तो इसे कहते हैं spiral development, read, stop, look back and revise. पहले बच्चा पढ़ता है, फिर रुकता है, फिर दोबारा देखता है, लुक बैक, और उसके बाद रिवाइज करता है, फिर आगे बढ़ता है। तो इसे कहते हैं स्पाइरल डेवलपमेंट। आपको, आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं। उसके बाद है, आप यहाँ देखिए, ये एक फ्लो चार्ट से आप समझ सकते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, इससे आपको समझ आ जाएगा। ये है ग्रोथ, ये डेवलपमेंट। चेंज कैसे होते हैं देखिए, चेंज ग्रोथ में क्या हुआ, ये क्वांटिटेटिव है, डेवलपमेंट में क्या है, ये क्वालिटेटिव है। अब ग्रोथ में क्या होता है, change in size, number, kind, position, weight. और डेवलपमेंट में किस तरीके से, physical development, mental development, social development, emotional changes. इस तरीके के चेंजेस जो होते हैं वो डेवलपमेंट में होते हैं और जो ये चेंजेस है वो ग्रोथ में होते हैं। तो ये था आपका topic growth and development. I hope आपको समझ आया होगा, या जैसे भी आपको जो फीडबैक होगा आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। Thank you.